तो देश के इतने बड़े लीडर
हम्म, बिल्कुल।
लालू प्रसाद जी छोटा मोटा आदमी तो है नहीं, पूरे देश और दुनिया जानता है, जहाँ खड़ा भी हो जाएंगे वहाँ दस हज़ार की भीड़ हो जाती है, लोग देखने के लिए चाहत करने लगते हैं।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं तेजस्वी यादव के मामा और पूर्व सांसद Sadhu Yadav. और Sadhu Yadav से बात करेंगे कि आज राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जेल गए हैं और एक जमाना हुआ करता था कि आप लालू प्रसाद यादव के सबसे प्यारे और दुलारे हुआ करते थे, दुख तो होगा ना?
ये देखिए, ये बात सही है कि हम लोग न्यायपालिका का सम्मान करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन साथ ही साथ मेरा ये मानना है कि उम्र को ख्याल रखना चाहिए था। लालू जी का उम्र मोटा मोटी हमारे समझ से पचहत्तर पार कर चुके हैं, छिहत्तर सतहत्तर के लगभग पहुंच गए हैं, तो उम्र का ख्याल करना चाहिए। न्यायपालिका में जैसे बाकी लोगों के साथ किया गया है उसी तरह से करना, छूट देना चाहिए था, रियायत करनी चाहिए थी, लेकिन नहीं हुआ है। फिर भी हम नगर न्यायपालिका का सम्मान करते हैं।
लेकिन कहा जा रहा है आरजेडी की तरफ से कि फंसाया जा रहा है उनको, ये किया जा रहा है।
देखिए, सोच की फ़र्क हम बताएं ना कि सोच का फ़र्क है, सोच का बोलने का आज़ादी है सबको और सोच का फ़र्क है, यही बात है।
हम्म, हम्म, हम्म,
सोच नहीं है, सोच होती तो देश के इतने बड़े लीडर
हम्म, बिल्कुल।
लालू प्रसाद जी छोटा मोटा आदमी तो है नहीं, पूरे देश और दुनिया जानता है, जहाँ खड़ा भी हो जाएंगे वहाँ दस हज़ार की भीड़ हो जाती है, लोग देखने के लिए चाहत करने लगते हैं कि कहाँ है लालू जी, हम सुनते हैं, लोग बहुत दौड़ जाता है।
हम्म,
तो इतना बड़ा लीडर देश का, लेकिन अगल बगल जो लोग रह रहा है सोचे मर गया है, सोच हाँ ही नहीं। इसी केस मुकदमा में सारे लोग छूटते चले गए। देश में भी बड़ी सारी घोटाला हुआ, टू जी हुआ, कोलगेट हुआ, क्या क्या हुआ, और कहीं वही जो जो एप्लीकेशन दिया, जो केस किया, वही एफिडेविट लगा करके दे दिया कि कोई घोटाला ही नहीं हुआ था, और झूठ मूठ के ये फलानवे के दबाव में हमने ऐसा बात बोल दिया था या दे दिया था, जिसके चलते टू जी में और कोलगेट में मामला फंसा, तो वो लोग फिर बरी हो गए सब लोग। बहुत सारी ऐसा घोटाला हुआ देश में जिसमें कहीं कुछ नहीं हो रहा है किसी के साथ, लेकिन लालू प्रसाद जी के साथ हो रहा है। तो उनके जो इर्द गिर्द न्यायपालिका के जो काम देख रहा है, ये लोग नहीं चाहता है कि लालू प्रसाद जी जेल से बाहर रहें या ये न्यायिक प्रक्रिया से बाहर रहें, बाहर रहें। ये लोग नहीं चाहता है। ये लोग जानबूझ करके और लालू जी को उल्टा पुल्टा पढ़ा के बयान करवाता है और बयान करवा के और फंसा देता है।
तो ये बहुत सारी चीज़ है जो इर्द गिर्द जो उनके अगल बगल मक्खनबाज चमचागिरी जो कर रहा है, ये लालू जी को भला नहीं चाहता है, बिल्कुल नहीं।
हम्म।
वो तो मिली भगत है और मिली भगत से उनको चाहता है कि इन्हीं के मुंह से इन्हीं को फंसा दो, तो यही सब काम हो रहा है।
यानी कि उनके पार्टी के ही लोग जो हैं वो कुछ न, कहीं ना कहीं
पार्टी में कौन क्या है, अगल बगल जो ज़्यादा मक्खन मारता है उस पर विश्वास मत करिए।
हम्म।
जो ज़्यादा मक्खनबाजी करेगा वो आपको फंसा रहा है, आपको नर्क में ढेर ठेल रहा है, ढकेल रहा है।
लेकिन जो लोग बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि वो विपक्ष, सत्ता पक्ष के लोग फंसा रहे हैं, बीजेपी वाला और जदयू वाला, तो क्या आप इस बात
अच्छा, ये पहले बताइए कि सत्ता पक्ष के लोग जो जदयू और बीजेपी की बात उठ रही है, तो देवगौड़ा कौन थे?
हम्म,
जदयू के थे कि भाजपा के थे कि कहाँ के थे? जदयू प्रधानमंत्री का वो तो नहीं थे, प्रधानमंत्री जनता दल के थे और जनता दल के उस समय लालू प्रसाद जी राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, पूरे देश के जनता दल के अध्यक्ष थे, और उसके बाद ये घटना घटी है।
हम्म,
तो देवगौड़ा प्रधानमंत्री थे, उसके बाद गुजराल जी प्रधानमंत्री बने, तब से ये घटना चल रहा है। नरसिंहा राव जी जब देश के प्रधानमंत्री थे उनके टाइम में ये केस उजागर हुआ था और स्वयं लालू जी ही टेलीफोन करके सारे अधिकारियों को उन्होंने उजागर करने का आदेश दिया था कि आप केस को उजागर करो, कौन दोषी है, कौन है, पकड़ो इसको सबको। तो लालू जी ने तो काम किया ही था, लेकिन लालू जी को कौन लोग फंसा रहा है जो दिन रात उनके अगल बगल में बैठ करके आ उल्टा पुल्टा पट्टी जो पढ़ा रहा है, तो वो बहुत चालाक लोग है।
हम्म, हम्म,
वो कहता है कि लालू जी के मुंह से लालू जी को फंसा दो, यही काम हो रहा है। और उसी काम के आधार पर उसी पर विश्वास, अंधविश्वास तो हमेशा घातक होता है। तो ये लोग अंधविश्वास में भी पड़े हुए हैं, अगल बगल का ज्ञान ही नहीं है। तो अब क्या करिएगा, नतीजा अब सामने है। फिर भी हम न्यायपालिका का सम्मान करते हैं और लालू जी के साथ न्यायपालिका को उनके उम्र को देख करके और राहत जरूर देना चाहिए।
एक मेरा आखिरी सवाल है साधु, Sadhu Yadav जी,
बीमारी भी है, बीमारी है, उम्र है, और सारी चीज़ों को, बीमारी को भी देखना चाहिए, उम्र को भी देखना चाहिए और उनको राहत जरूर देना चाहिए।
जरूरत पड़ेगी तो क्या आप उनके साथ खड़े हैं?
देखिए, समय और परिस्थिति कोई कहीं नहीं, कहने का मतलब कि समय क्या करा देता है और परिस्थिति क्या करा देता है कोई नहीं जानता है।
यानी कि अब अगर तेजस्वी यादव अगर चाहेंगे तो वो अगर आपका सपोर्ट ले सकते हैं।
नहीं, हम उस पर नहीं कोई विवाद में फंसना चाहते हैं, ये सब कोई चीज़ में हम विवाद में नहीं फंसना चाहते हैं।
जी। आप ढाल के जैसे खड़े रहे थे ना,
हम सीधे हम सीधे सीधे तौर पर कहा है कि लालू जी को ही मुंह से बुलवा करके अब उनको फंसाया जा रहा है।
उनको फंसाया जा रहा है।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे Sadhu Yadav. इन्होंने साफ तौर से कह दिए हैं कि जो लालू प्रसाद यादव के इर्द गिर्द जो व्यक्ति रहते हैं वही लोग लालू प्रसाद यादव के मुंह से ही ऐसी बातें बुलवा देते हैं ताकि वो इन सब मामलों में फंस जाएं। लेकिन अब देखने वाली बात रहेगी कि कहीं ना कहीं Sadhu Yadav भी इस बात से सहमत हैं कि न्यायपालिका ने जो दोषी ठहराया है तो उनके उम्र का एक तरफ लिहाज, उम्र का भी वो रखें और साथ ही साथ उन, उनको बीमारी भी है, उन बातों का भी न्यायपालिका जो है वो ख्याल रखें और जो दोषी ठहराए हैं उस पर वो विचार करें। अब देखने वाली बात रहेगी कि जिस तरह से 18 तारीख को लालू प्रसाद यादव को जेल की सलाखों के पीछे का जो कयास लगाया जा रहा है कि वो होंगे, क्योंकि आज उनका दोषी करार जो है ठहरा दिया गया है। अब क्या कुछ आगे रंग लेता है वो भी हम आप तक जरूर साझा करेंगे। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।